नमस्ते भारत, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे चेक्स वर्ल्ड। तो विंटर्स आ गए हैं और विंटर्स में soup पीना सभी को बहुत ज़्यादा पसंद है, तो इसीलिए आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ Sweet Corn Soup बनाना। बहुत ही ज़्यादा सिंपल और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है पीने में, हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। तो वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखें। अगर आपको मेरा recipe देखना पसंद है तो चैनल को subscribe कर लें, जिससे हर नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर आता रहे। सबसे पहले हमें एक बाउल के अंदर corn निकाल लेना है। तो यहाँ पे मैंने मार्केट वाला corn इस्तेमाल किया है, आप यहाँ पे फ्रोज़न corn या जो corn आता है आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक बाउल यहाँ पे मैंने corn लिया है। Corn लेने के बाद हम यहाँ पे corn में से थ्री टेबल स्पून corn हम छोटे कटोरी में निकाल लेंगे। और corn मैंने यहाँ पे दो लोगों के हिसाब से लिया है, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे corn ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हम corn को अच्छे से पीस करके एक फाइन पेस्ट बना करके तैयार कर लेंगे। उसके बाद हम एक यहाँ पे बड़ा सा बाउल लेंगे। बाउल के ऊपर हम एक स्ट्रेनर रख देंगे। उसके बाद हमने जो यहाँ पे प्यूरी बनाई है corn की, वो हम छन्नी के ऊपर डाल करके इसको अच्छे से स्ट्रेन कर लेंगे। जितना भी यहाँ पे पानी होगा वो एक बाउल के अंदर निकल जाएगा और corn का जितना भी छिलका होगा, वेस्ट होगा, हमारे छन्नी पे ही रह जाएगा। और ऐसे ही हम स्ट्रेनर से छान करके Corn Puree निकाल लेंगे बाउल के अंदर। इस Corn Puree का हम इस्तेमाल बाद में करेंगे। अब हमें यहाँ पे एक छोटा सा कटोरी लेना है। कटोरी के अंदर हम सबसे पहले डेढ़ चम्मच Corn स्टार्च निकाल लेंगे। आप चाहे तो यहाँ पे Corn Flour का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और स्टार्च डालने के बाद हम इसके अंदर थोड़ा सा पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद हम Corn स्टार्च और पानी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करते वक्त ये ध्यान रखिए कि Corn स्टार्च और पानी के अंदर लम्स ना रहे, तो अच्छे से आप इसको मिक्स कर लें। उसके बाद हम यहाँ पे कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई को अच्छे से गर्म कर लेंगे। उसके बाद हम कढ़ाई के अंदर डालेंगे टू टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल। आप चाहे तो यहाँ पे बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद हम रिफाइंड ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। उसके बाद हम रिफाइंड ऑयल के अंदर डालेंगे लहसुन। तो यहाँ पे मैंने दो लहसुन को कद्दूकस करके डाला है। बड़े लहसुन का यहाँ पे इस्तेमाल किया है। अगर आप छोटे लहसुन का इस्तेमाल कर रहे हैं तो चार लहसुन लें। उसके बाद हम यहाँ पे थोड़ा सा अदरक को कद्दूकस करके डालेंगे और अदरक और लहसुन को अच्छे से भून लेंगे। तब तक भूनेंगे जब तक हमारे लहसुन और अदरक का कच्चापन जो है चला नहीं जाता। थोड़ी देर बाद आप देखेंगे लहसुन और अदरक का कच्चापन जा चुका है। अब हम इसके अंदर डालेंगे प्याज। यहाँ पे मैंने एक प्याज को बिल्कुल फाइनली चॉप करके डाला है। उसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे गाजर। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा गाजर को बिल्कुल फाइनली चॉप करके डाला है। इसके साथ साथ हम इसके अंदर डालेंगे शिमला मिर्च। तो यहाँ पे मैंने आधा शिमला मिर्च को बिल्कुल बारीक में चॉप करके डाला है। उसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे Sweet Corn. तो आधा बाउल मैंने यहाँ पे Sweet Corn का इस्तेमाल किया है। उसके बाद हम सभी सब्जियों को बिल्कुल अच्छे से सौते कर लेंगे, ज़्यादा हमें नहीं पकाना है। बिल्कुल कलर चेंज होने तक ही हमें इन सभी सब्जियों को अच्छे से पकाना है। और थोड़ी देर बाद आप देखेंगे हमारी सभी सब्जियां जो है बिल्कुल अच्छे से सौते हो चुकी है। तब हम इसके अंदर डालेंगे corn का प्यूरी जो हमने तैयार किया था, अच्छे से हम इनको डाल देंगे। उसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे एक ग्लास पानी। आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। पानी डालने के बाद हम सभी सब्जियों को और पानी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पानी को हम बॉईल होने तक अच्छे से पकाएँगे। और थोड़ी देर बाद आप देखेंगे हमारे पानी में से ना बॉईल आना शुरू हो चुका है। तब हम क्या करेंगे, जितना भी soup है उसको हम बीच में ले आएँगे और झाग को हम स्पून का इस्तेमाल करके निकाल लेंगे। यहाँ पे हम ध्यान से झाग को बाउल के अंदर निकाल लेंगे और यहाँ पे जितना भी soup में झाग था वो मैंने बाउल के अंदर निकाल लिया। ये देखिए, बिल्कुल इसी तरीके से आपको झाग को बाउल के अंदर निकाल लेना है और soup को यहाँ पे अच्छे से बॉईल होने देना है। उसके बाद हम soup के अंदर डालेंगे कॉर्नफ्लावर का पानी जो हमने तैयार किया था। कॉर्नफ्लावर के पानी को एक बार दोबारा अच्छे से मिक्स कर ले, उसके बाद ही आप soup के अंदर डालें। कॉर्नफ्लावर का पानी डालने के बाद हम दोबारा soup को स्टर करते रहेंगे। थोड़ी देर बाद आप देखेंगे आपका जो soup है वो थोड़ा थिक हो चुका है, तो इसको थोड़ी देर दो से तीन मिनट अच्छे से इसको बॉईल होने दें। दो से तीन मिनट soup को बॉईल होने के बाद अब हम इसके अंदर डालेंगे half table spoon black pepper. उसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे हाफ टेबल स्पून नमक। यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग नमक डाल सकते हैं। उसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे थोड़ा सा चीनी, बिल्कुल हाफ टेबल स्पून करीब हम इसके अंदर चीनी डालेंगे। चीनी डालने के बाद हम इन सभी को दोबारा से मिक्स कर लेंगे और अच्छे से बॉईल होने देंगे। और तब तक बॉईल करेंगे जब तक हमारा यहाँ पे चीनी जो है वो अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाता। और थोड़ी देर बाद आप देखेंगे हमारा soup जो है वो थोड़ा थिक हो चुका है और चीनी भी अच्छे से मेल्ट हो चुका है। अब यहाँ पे आकर के हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और यहाँ पे हमारा Sweet Corn Soup बन करके तैयार हो चुका है। विंटर्स के लिए बिल्कुल परफेक्ट soup है, आप बना करके ज़रूर ट्राई करें, बच्चों को बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो मेरा ये recipe कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तब तक के लिए इस वीडियो को Like करें, share करें और चैनल को subscribe नहीं किया subscribe कर ले और बेल आइकन दबाना ना भूलें। मैं हर दिन नए नए वीडियो लेकर के आती हूँ, तो चैनल पे बने रहे। तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।